हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है इस Fibonacci सीरीज़ के सेकंड वीडियो में। सो, दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में हमने यहाँ पर डिस्कस किया था कि फिबोनाची होता क्या है और फिबोनाची ये जो पर्टिकुलर सीरीज़ है वो डिराइव कैसे हुई। मैंने आपको प्रॉपर कैलकुलेशन करके बताया था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप फर्स्ट वीडियो देखिए तो ही आपको ये सेकंड वीडियो समझ में आएगा। और इस वीडियो में मैं आपको पूरा यहाँ पर प्रैक्टिकली बताऊंगा कि Fibonacci Retracement क्या है और इसे आपको यहाँ पर कैसे यूज़ करना है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो के साथ और पहले अंडरस्टैंड करते हैं कि आज हम क्या-क्या सीखने वाले हैं इस वीडियो में। सो इस वीडियो में मैं यहाँ पर कवर करूंगा कि Fibonacci Retracement है क्या, कैसे यूज़ करना है Fibonacci Retracement को अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड में, और फिबोनाची Confluence क्या होता है वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये तीनों टॉपिक। सो चलिए शुरू करते हैं और यहाँ पर मास्टर करते हैं Fibonacci Retracement को। दोस्तों वीडियो के साथ आगे बढ़ने से पहले आपको एक और चीज़ यहाँ पर बताना चाहूँगा कि वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने यहाँ पर डिटेल में Fibonacci Retracement के बारे में डिस्कस किया है। सो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना और लास्ट में आप सभी के लिए एक सरप्राइज भी अवेलेबल है। सो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और यहाँ पर मास्टर कीजिए इस मैजिकल टूल को। चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। चलिए फर्स्ट मैं आपको लेके चलूंगा चार्ट के ऊपर और वहां पर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि Fibonacci Retracement होता क्या है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि Fibonacci Retracement है क्या और इसे यहाँ पर कब और कैसे हम यूज़ करने वाले हैं। ऑलरेडी हमारे चैनल पे एक वीडियो अवेलेबल था इसके रिलेटेड, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा बेसिक था Fibonacci Retracement के बारे में। लेकिन इस वीडियो में हम यहाँ पर डिटेल में समझेंगे कि Fibonacci Retracement को यूज़ कैसे करना है। सो चलिए, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि रिट्रेसमेंट क्या होता है। रिट्रेसमेंट मतलब जब भी कोई ट्रेंड ऊपर जाता है तो हमेशा आपको एक ऑपोजिट मूवमेंट आपको दिखेगा मार्केट में। जैसे कि ट्रेंड ऊपर गया तो एक हल्का सा हमें यहाँ पर ऑपोजिट मूवमेंट हमें देखने मिला, दोबारा ट्रेंड ऊपर जाता है, हल्का सा ऑपोजिट मूवमेंट हमें देखने मिला। हम इसे पुल बैक भी कहते हैं, हम इसे ऑपोजिट मूवमेंट भी कहते हैं और हम इसे यहाँ पर रिट्रेसमेंट भी कहते हैं। अब रिट्रेसमेंट मतलब ये जो ऑपोजिट मूवमेंट है कहाँ तक जाएगा और कितना नीचे तक जाएगा स्टॉक, उसे हम यहाँ पर रिट्रेसमेंट कहते हैं। और यहाँ पर कितना अंदर तक जा सकता है वो पता करने के लिए ही हम यहाँ पर Fibonacci Retracement का टूल इस्तेमाल करते हैं। तो मार्केट में दो तरह की ट्रेंड है, एक है आपकी अप ट्रेंड जहां पर मार्केट एक हायर टॉप बना रहा है, एक हायर बॉटम बना रहा है, एक हायर टॉप बना रहा है, एक हायर बॉटम बनाते हुए अप ट्रेंड, एक अप ट्रेंड क्रिएट करता है मार्केट में। अब जब ये अप ट्रेंड ब्रेक होती है, अब मान लीजिए कि higher top higher bottom pattern break हो गया, अब मार्केट में प्राइस ने लोअर बॉटम और लोअर टॉप पैटर्न बनाना स्टार्ट किया है। ये मुझे क्या बता रहा है? ये मुझे क्लियर बता रहा है कि कहीं ना कहीं ये ट्रेंड चेंज हो रही है और मार्केट यहाँ पर नीचे जा सकता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि मार्केट कितना नीचे जाएगा और कहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। सो इसके लिए हम यहाँ पर यूज करेंगे Fibonacci Retracement टूल।
Fibonacci Retracement टूल आपको यहाँ पर अवेलेबल है। Fibonacci Retracement टूल अब कैसे प्लॉट करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, क्या क्या चेंजेस है Fibonacci Retracement टूल की सेटिंग में वो भी मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करूंगा। जैसे कि हम Fibonacci Retracement टूल अगर आपको अप ट्रेंड में यूज करना है तो आपको यहाँ पर दो चीज़ों की ज़रूरत है। एक आपको चाहिए बॉटम और एक आपको चाहिए टॉप। जो भी आपका रीसेंट ट्रेंड है, अब मेरे यहाँ पर रीसेंट ट्रेंड क्या है, ये आपका रीसेंट बॉटम है और ये आपका रीसेंट टॉप है। तो मैं यहाँ पर बॉटम से लेकर टॉप तक एक Fibonacci Retracement टूल को प्लॉट करूंगा। हमेशा याद रखिए कि आपका ट्रेंड कौन से डायरेक्शन में जा रहा है। मैं बोल सकता हूँ आपका ट्रेंड नीचे से ऊपर की डायरेक्शन में जा रहा है, तो हमें भी Fibonacci Retracement tool up trend के केस में हम यहाँ पर बॉटम टू टॉप यहाँ पर प्लॉट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं सिलेक्ट करता हूँ फिबोनाची टूल, ये आपका बॉटम है और ये आपका टॉप है। तो आप देख सकते हो आपको यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स आपको दे दिए हैं Fibonacci Retracement टूल ने कि कहाँ कहाँ पर प्राइस आपका सपोर्ट ले सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 50%, 61.8%, 78.6% इस तरह के आपको यहाँ पर लेवल्स देखने मिल जाते हैं। सो ये तो हो गई बात अप ट्रेंड की कि ट्रेंड में हम कैसे प्लॉट करेंगे। बॉटम से लेकर टॉप के बीच में हम यहाँ पर प्लॉट करेंगे Fibonacci Retracement, किसके लिए, अप ट्रेंड के लिए। अगर मुझे यहाँ पर पूरे ट्रेंड का देखना है तो आप यहाँ पर क्या करोगे, अब मेरा यहाँ पर सबसे लोएस्ट बॉटम ये है और सबसे हाईएस्ट टॉप मेरा ये है, तो यहाँ पर मैं लोएस्ट बॉटम से हाईएस्ट टॉप तक यहाँ पर मैं मार्क कर सकता हूँ ये टूल, और मुझे यहाँ पर पता चलेगा कि अगर प्राइस और नीचे जाते तो फर्स्ट यहाँ पर होगा सपोर्ट 23.6% पे जो है यहाँ पर 1172 लेवल, और यहाँ पर सेकंड है 1162 लेवल। सो इस तरह से आपको ये सभी लेवल्स आपको मिल चुके हैं जहां पर प्राइस सपोर्ट ले सकता है। चलिए ये तो हो गया अप ट्रेंड के बारे में। अब मैं आपको बताता हूँ डाउन ट्रेंड के बारे में भी। यस, डाउन ट्रेंड में भी हम इस टूल को इस्तेमाल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब डाउन ट्रेंड क्या होता है, डाउन ट्रेंड में प्राइस हमेशा एक पैटर्न बनाता है जिसे हम कहते हैं lower bottom, lower top, lower bottom, lower top, lower bottom और लोअर टॉप और लोअर बॉटम। सो इस तरह से प्राइस ये पैटर्न बनाते हुए नीचे की डायरेक्शन में जा रहा है। तो क्लियर हमें दिख रहा है कि यहाँ पर लोअर बॉटम बनाया, लोअर टॉप बनाया, लोअर बॉटम बनाया, लोअर टॉप बनाया और इस तरह से लोअर बॉटम लोअर टॉप बनाते हुए प्राइस नीचे की ओर जा रहा है। अब जब कभी भी आपको ये ट्रेंड चेंज होते हुए दिखे, जैसे कि यहाँ पर हायर टॉप हायर बॉटम बनाना स्टार्ट कर दिया, तो क्लियर इंडिकेशन है कि कहीं ना कहीं आपका ट्रेंड चेंज हो रहा है और यहाँ पर हमें अप ट्रेंड कंटिन्यू होते हुए दिख सकता है। अब ये रिट्रेसमेंट कहाँ तक प्राइस ऊपर जाएगा, कहाँ से दोबारा रिवर्सल ले सकता है, क्या ये ट्रेंड कंटिन्यू करेगा, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, Fibonacci Retracement टूल लेंगे, और यहाँ पर डाउन ट्रेंड कौन से डायरेक्शन में जाता है, ऊपर से नीचे की तरफ। तो हम यहाँ पर Fibonacci Retracement टूल भी ऊपर से नीचे की तरफ इस तरह से आप प्लॉट करोगे। तो यहाँ पर मैंने प्लॉट किया ऊपर से नीचे की तरफ और यहाँ पर मुझे ऊपर के लेवल मिल गया। अब आप देखोगे अप ट्रेंड में क्या था, 23.6% ऊपर था, उसके नीचे 38.2% था। अब डाउन ट्रेंड में ये उल्टा हो जाता है, पहले आपका यहाँ पर 23.6% होगा, सेकंड आपका 38.6% होगा, देन 50%, देन 61.8%। तो इस तरह से आप देख सकते हो क्लियरली आपको यहाँ पर रिट्रेसमेंट के लेवल मिल चुके हैं। सो इस तरह से हम प्लॉट करते हैं डाउन ट्रेंड में और अप ट्रेंड में। लेकिन ये जो टूल है इसको मैंने यहाँ पर कस्टमाइज किया है ताकि बहुत ही सिंपल हो और इजी टू अंडरस्टैंड हो, ताकि लेवल आपको क्लियर दिखे। अगर आप बाय डिफॉल्ट टूल यूज़ करोगे ट्रेडिंग व्यू का तो आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। आप यहाँ पर देख सकते हो, मैं इसे यहाँ पर डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे डाल देता हूँ, अप्लाई डिफ़ॉल्ट, जो ट्रेडिंग व्यू का टूल है, तो आपको कुछ इस तरह से कलरफुल रंग बिरंगी आपको दिखेगा। लेकिन मार्केट में हमेशा ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पर तड़क भड़क यूज़ करो या फिर बहुत सारी चीज़ें आपकी क्रिएटिव होनी चाहिए। मार्केट में सिंप्लिसिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितना सिंपल होगा आपका सेटअप, जितना क्लियर होगा, जितनी आपकी आंखें क्लियर देख पाएगी आपके सेटअप को, उतना ही बेहतरीन तरीके से आप सिग्नल को कैप्चर कर पाओगे और ट्रेड भी ले पाओगे। तो मैंने यहाँ पर क्या किया मैं आपको बता देता हूँ, मैंने कौन सी कौन सी सेटिंग्स क्या क्या मैंने चेंज किया ताकि आप भी वो करो अपने पर्टिकुलर सिस्टम में। तो सबसे पहले हमें ट्रेंड लाइन मैं इसे डार्क कर लेता हूँ। Second extend to the right, हमें राइट में पूरा एक्सटेंड करना है और हमें खाली यहाँ पर 0 से लेकर 1 के बीच के ही नंबर को रखना है। सो 0, 0.2357 ये बाकी 1 के ऊपर के नंबर्स हम यहाँ पर डिसेबल कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने इन्हें डिसेबल कर दिया। अब मुझे एक ही कलर यूज़ करना है, वो है ब्लैक, तो मैंने यहाँ पर ब्लैक कलर ले लिया। बैकग्राउंड की ज़रूरत नहीं है, बैकग्राउंड हटा दीजिए। अब इसके बाद प्राइस नहीं चाहिए, ओके प्राइस रखते हैं लेकिन वैल्यू नहीं चाहिए, हमें परसेंटेज की ज़रूरत है। तो यहाँ पर देखिए जो भी आपके फिबोनाची के नंबर हैं वो परसेंटेज में आ गए, डेसिमल में नहीं परसेंटेज में आ गए। अब ये लेबल को हम यहाँ पर राइट कर लेते हैं और इस तरह से आपका यहाँ पर फिबोनाची टूल रेडी है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, वीडियो को पॉज करके देख लीजिए कि कैसे आपको यहाँ पर चेंजेस करने हैं, ठीक है। चलिए अब हमने यहाँ पर हमारा टूल रेडी है, अब स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। सो दोस्तों जो भी मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ ये जस्ट नॉलेज पर्पज़ के लिए, मैं आपको कोई भी यहाँ पर रिकमेंडेशन या फिर कोई भी स्टॉक बाय करने की सलाह नहीं दे रहा हूँ। जब भी आप कोई बाय करें प्रॉपर अपना एनालिसिस कीजिए, अपनी रिसर्च कीजिए और उसके बाद ही आप अपने स्टॉक को बाय कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट एग्जांपल हम यहाँ पर लेंगे एक्सिस बैंक, और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि फिबोनाची टूल, जैसे कि बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं लोगों के माइंड में, मैंने बहुत सारे लोगों को सिखाया है ये टूल, उनको क्वेश्चन होता है सर हम पोजीशन में यूज़ कर सकते हैं क्या, हम इसे लॉन्ग टर्म में यूज़ कर सकते हैं, स्विंग में या फिर इंट्राडे में यूज़ कर सकते हैं क्या? सारे क्वेश्चंस का आंसर ये वीडियो में आपको मिल जाएगा Fibonacci Retracement के रिलेटेड। अब कुछ चीज़ें मैं आपको यहाँ पर क्लियर करना चाहता हूँ। अब देखिए फर्स्ट आप हमेशा देखिए स्टॉक को क्या आपको क्लियर एक बॉटम, एक आपको टॉप दिख रहा है क्या। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं डेली टाइम फ्रेम पे हूँ। डेली टाइम फ्रेम पे मुझे क्लियर है कि यहाँ पर बॉटम दिख रहा है और एक मुझे यहाँ पर टॉप दिख रहा है और प्राइस यहाँ पर नीचे जाते हुए भी दिख रहा है। मतलब प्राइस ने इतना अंदर तक रिट्रेसमेंट भी कर लिया है। लेकिन यहाँ पर अगर आप ट्रेडिशनल बेसिस पे देखोगे अपना सपोर्ट रेजिस्टेंस, तो फर्स्ट सपोर्ट मेरा यहाँ आता है और सपोर्ट को ब्रेक करके तो नीचे गया था प्राइस। लेकिन अब मैं यहाँ पर Fibonacci Retracement यूज करूंगा क्योंकि मेरे पास बॉटम है और मेरे पास टॉप एक अप ट्रेंड था, अप ट्रेंड के अंदर ये रिवर्सल आया है। तो अब कहाँ तक और जाएगा, क्या ये सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है, चलिए अंडरस्टैंड करते हैं। अब Fibonacci Retracement के कुछ लेवल्स की इंपॉर्टेंस है वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ इस एग्जाम्पल के साथ साथ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसे प्लॉट किया बॉटम से लेकर टॉप तक, इस टूल को मैंने यहाँ पर प्लॉट किया है और देख सकते हो सभी लेवल्स मुझे देखने मिल चुके हैं। अब Fibonacci Retracement या फिर फिबोनाची सीरीज में सबसे इंपॉर्टेंट जो रेशियो है वो है आपका गोल्डन रेशियो। गोल्डन रेशियो मतलब 61.8%। 61.8% सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका रेशियो है। यहाँ पर हमेशा आपको एक मेजर सपोर्ट लेते हुए दिखेगा स्टॉक। यहाँ से हो सकता है कि आपका ट्रेंड यहाँ पर दोबारा ऊपर की तरफ कंटिन्यू करे। अगर ये ब्रेक होता है तो आप समझ जाइए कि आपका ट्रेंड रिवर्स हो चुका है और सीधा वो जाके रुकेगा 78.6% पे। अगर आपका ट्रेंड, आपका स्टॉक रियली यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रेंथ है आपके स्टॉक में, तो यहाँ तो वो 23.6% पे सपोर्ट लेगा या तो 38.2% पे सपोर्ट लेगा। 38.2% पे जो भी स्टॉक आता है हम उसे हेल्दी रिट्रेसमेंट बोलते हैं। मतलब जब भी अप ट्रेंड होता है तो नॉर्मली स्टॉक यहाँ पर इतना रिट्रेस करता ही है 38.2% पे और दोबारा ऊपर की डायरेक्शन में कंटिन्यू कर जाता है। लेकिन अगर ये 38.2% को ब्रेक किया है, स्ट्रेट अवे आपको यहाँ पर सेकंड आपका जो होगा लेवल वो होगा 50% और उसके बाद आपका होगा 61.8%। तो यहाँ पर देखिए प्रॉपर 61.8% पे आके रुका है और यहाँ से ऊपर जा रहा है। अब क्वेश्चन आता है कि सर अब हम इस लेवल को यूज़ कैसे करें? आपने तो ये बता दिया कि यहाँ पर ये सपोर्ट ले रहा है और यहाँ से ऊपर जाएगा, लेकिन इसे यूज़ कैसे करना है? अब मुझे क्लियरली पता है कि यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ उठ सकता है, मतलब मैं कहीं ना कहीं यहाँ पर बाय ट्रेड देखूंगा। बाय ट्रेड के लिए मुझे क्या करना है, मैं सेल ट्रेड कब देखूंगा? जब ये लेवल ब्रेक हो जाएगा और इस लेवल के नीचे क्लोज करेगा तो यहाँ पर मैं कहीं ना कहीं शॉर्ट ट्रेड देखूंगा। लेकिन ज़्यादातर Fibonacci Retracement हम यूज़ करते हैं पोजिशनल के लिए, तो हम यहाँ पर लॉन्ग के लिए हम देखेंगे, ना कि शॉर्ट के लिए। लॉन्ग मतलब बाय और शॉर्ट मतलब सेल। तो हम यहाँ पर बाइंग के लिए ही देखेंगे, एक पोजिशनल या फिर स्विंग ट्रेड के लिए। तो डेली टाइम फ्रेम पे देख रहे हो तो आपका स्विंग ट्रेड होगा। अब स्विंग ट्रेड के लिए हमें और क्लैरिटी चाहिए, तो और क्लैरिटी मतलब जैसे कि आप देख सकते हो अप ट्रेंड था, डाउन ट्रेंड में मुझे पता चल गया कि कहाँ तक सपोर्ट ले सकता है। मुझे सपोर्ट तो मिल गया 61.8% का, लेकिन अब ये ऊपर कहाँ तक जाएगा? अगर मैं एंटर करता हूँ तो टारगेट क्या रखूँ? क्या मैं सेम लेवल यूज कर सकता हूँ टारगेट के लिए?
नहीं। अब हमें अब ऊपर की तरफ देखना है, ये लेवल आपके नीचे के लिए थे तो नीचे के लिए हमें सपोर्ट मिल गया। अब हम क्या करेंगे, ऊपर के लिए आपके पास डाउन ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड का टॉप है और डाउन ट्रेंड का बॉटम है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, डाउन ट्रेंड के टॉप से लेकर डाउन ट्रेंड के बॉटम तक एक यहाँ पर टूल प्लॉट करता हूँ। तो फिबोनाची ने मुझे यहाँ पर लेवल्स दे दिए कि अगर स्टॉक ऊपर जाता है तो कहाँ कहाँ पर रेजिस्टेंस ले सकता है और कहाँ से दोबारा रिवर्स हो सकता है। तो अब मैं एंटर कब करूँगा, अब मैं एंटर करूँगा 23.6% के लेवल के ऊपर अगर कोई भी कैंडल क्लोज होती है तो यहाँ पर मैं एंटर करूँगा और मेरा टारगेट होगा नेक्स्ट लेवल जो है 38.2%। अब मेरा फाइनल मेरा टारगेट मैं क्या रखूंगा, फाइनल टारगेट मैं यहाँ पर रखूंगा कहीं ना कहीं 50% का, क्योंकि आप देख सकते हो एक यहाँ पर सपोर्ट है, एक यहाँ पर रेजिस्टेंस है, एक यहाँ पर गैप है, तो कहीं ना कहीं गैप फिल हो जाएगा और फिर इसके बाद आपको दोबारा यहाँ पर डाउन टर्न आपको देखने मिल सकता है। सो इसीलिए मैं यहाँ पर ज़्यादा रिस्क ना लेते हुए जैसे यहाँ पर 23.6% के ऊपर क्लोज करेगा मैं यहाँ पर ट्रेड लूंगा और मेरा टारगेट होगा 50%। सो इस तरह से आप अपना ट्रेड प्लान कर सकते हो। मैंने फर्स्ट मैंने क्या किया, फर्स्ट मैंने यहाँ पर अप ट्रेंड देखा कि और कहाँ तक नीचे जा सकता है। मुझे देख रहा है कि यहाँ पर 61.8 का सपोर्ट लेकर स्टॉक उठ सकता है। तो मैंने यहाँ पर कहाँ तक उठेगा वो देखने के लिए मैंने टॉप से लेकर बॉटम तक एक डाउन ट्रेंड का मैंने Fibonacci Retracement प्लॉट किया और इससे मुझे पता चला कि कितना और ऊपर जा सकता है। तो ये तो मैंने आपको बताया डाउन ट्रेंड अप ट्रेंड दोनों के केस में आप कैसे Fibonacci Retracement को यूज कर सकते हो। और आपको क्लैरिटी चाहिए तो इसे आवरली टाइम फ्रेम पे लेके जाइए, आवरली टाइम फ्रेम पे और आपको यहाँ पर क्लैरिटी मिल जाएगी। आप देख सकते हो टॉप टू बॉटम यहाँ पर मैंने प्लॉट किया और यहाँ से अब क्लियरली मुझे दिख रहा है कि और यहाँ पर कितना ऊपर जा सकता है, 38.2% और सीधा 50% आपका मेन टारगेट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जांपल देखते हैं। चलिए बजाज फिनसर्व, बजाज फिनसर्व के लिए सबसे पहले अब देखिए यहाँ पर मुझे कुछ क्लियरली मुझे नहीं दिख रहा है, बहुत ही ज़्यादा क्लटर है। तो जब आपको चार्ट, जब तक आपको चार्ट यहाँ पर क्लियरली ना दिखे आप वहाँ पर एनालिसिस मत कीजिए। तो हमेशा हायर टाइम फ्रेम पे जाना है। तो मैं यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पे चलता हूँ, डेली टाइम फ्रेम पे आ चुका हूँ। अब भी मुझे, मुझे यहाँ पर क्लियरली नहीं दिख रहा है तो यहाँ पर मैं वीकली टाइम फ्रेम पे जाऊँगा। तो यहाँ पर मैं वीक पे आ चुका हूँ। अब वीकली टाइम फ्रेम पे आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक अप ट्रेंड था, डाउन ट्रेंड हुआ और एक रेंज में चल रहा है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक bottom to top Fibonacci retracement plot करता हूँ और मुझे क्लियरली दिख रहा है कि 50% से सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर उठा है। इसी के साथ साथ आपको प्राइस एक्शन को इग्नोर नहीं करना है, हमेशा याद रखिए प्राइस एक्शन आप कभी भी इग्नोर नहीं करोगे।
प्राइस एक्शन सबसे इंपॉर्टेंट टूल होता है टेक्निकल एनालिसिस में। टेक्निकल एनालिसिस मतलब प्राइस एनालिसिस, और प्राइस एनालिसिस मतलब प्राइस एक्शन। प्राइस एक्शन मतलब प्राइस ने कहाँ कहाँ पर सपोर्ट लिया था और कहाँ कहाँ से स्टॉक उठा है। तो आप देख सकते हैं कि इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है। ट्रेंड लाइन के बाद अगर मैं यहाँ पर जोन मार्क करूँ तो आप देख सकते हैं प्रॉपर सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न आपको यहाँ पर देखने मिलेगा। प्रॉपर एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न बना है, ट्रायंगल पैटर्न है। अब इसके ब्रेकआउट पे मैं यहाँ पर ट्रेड करूंगा, तो ब्रेकआउट पे मैं कैसे ट्रेड करूंगा वो भी मैं आपको बताऊंगा Fibonacci Retracement के बेसिस पे। अगर नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पर मेरा टारगेट क्या होगा, तो यहाँ पर मेरा फर्स्ट नीचे की तरफ मेरा फर्स्ट टारगेट क्या होगा, क्लियर है 30.2%। सेकंड टारगेट आपका होगा यहाँ पर 50% और लास्ट होगा आपका 61.8%। तो अगर ये पैटर्न ब्रेकआउट करता है, मुझे टारगेट क्या रखना है वो आपको Fibonacci Retracement आपको बता देता है। तो यहाँ पर क्लियरली आपको दिख रहा है कि Fibonacci Retracement में आपको यहाँ पर सभी टारगेट्स आपको दे दिए हैं, आपको बस खाली यहाँ पर ब्रेकआउट का वेट करना है। अब सेकंड यहाँ पर बात करते हैं ऊपर की तरफ कहाँ पर मेरा टारगेट होगा। तो ऊपर की तरफ टारगेट के लिए पहले तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपका पर्टिकुलरली एक जोन है, जब तक इसे ब्रेक नहीं करता मैं यहाँ पर ट्रेड नहीं करूंगा। ये मेरा नो ट्रेडिंग जोन है, इसके ब्रेकआउट पे ही मैं यहाँ पर ट्रेड करूंगा। लेकिन ऊपर की तरफ के टारगेट आपको कैसे मिलेंगे, सो इसके लिए हम यहाँ पर चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। सो देखिए हम यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पे आ चुके हैं। तो डेली टाइम फ्रेम पे जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो ये आपका टॉप है, ये आपका बॉटम है। यहाँ से स्टॉक नीचे गया था, दोबारा ऊपर गया। तो आपको यहाँ पर रीसेंट टॉप और रीसेंट बॉटम आपको पकड़ना है। तो आप देख सकते हो प्रॉपर साइडवेज में ज़्यादा मुझे कुछ यहाँ पर दिख नहीं रहा है, लेकिन मुझे इस रेंज के बाहर के लेवल मुझे देखना है। तो इसके लिए मैं एक ऑल टाइम इसका जो हाई है और इसका जो रिसेंट बॉटम है उसको मैं मार्क कर देता हूँ, सो that मुझे ऊपर के लेवल्स मुझे देखने मिल जाए। सो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, प्रीवियस जो मेरा फिबोनाची था उसे मैं हटा देता हूँ और यहाँ पर मैं मार्क करता हूँ इसका रिसेंट टॉप और इसका रिसेंट बॉटम। तो आप देख सकते हो रिसेंट टॉप आ गया और रिसेंट बॉटम आ गया। तो यहाँ पर टॉप से बॉटम मैंने यहाँ पर प्लॉट किया Fibonacci Retracement. अब टॉप से बॉटम मैंने प्लॉट किया Fibonacci Retracement, आप देख सकते हो 78.6% पे ऑलरेडी, 61.8% पे ऑलरेडी यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। तो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पर क्लियर कुछ भी मुझे नहीं दिख रहा कि मैं यहाँ पर ट्रेड ले पाऊँ, तो यहाँ पर मैं ट्रेड नहीं करूँगा। जो भी मेरा टारगेट होगा ब्रेकआउट पे वो होगा ऑल टाइम हाई का टारगेट, आप देख सकते हो 100% का टारगेट। और अगर नीचे की तरफ आता है तो नीचे की तरफ ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि आप कैसे टारगेट यहाँ पर सेट करोगे। सो इस तरह से बजाज फिनसर्व में हमें यहाँ पर रेंज ब्रेकआउट, जो सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट है, उसके बाद हमें क्या करना है वो हमें फिबोनाची बता रहा है। तो आप फिबोनाची को इस तरह से प्राइस एक्शन के साथ मिलाकर आप यूज कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं डिविज लैब। सो डिविज लैब के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हो ऑलरेडी मैंने यहाँ पर मार्क किया, इसे मैं मिनिमाइज कर देता हूँ, इसे मैं हटा देता हूँ। अब देखिए, अब मैं डेली टाइम फ्रेम पे फर्स्ट हम देखेंगे क्या हमें दिख रहा है।
डेली टाइम फ्रेम पे फर्स्ट ग्लांस में आपको क्या दिख रहा है कि एक डाउन ट्रेंड था, डाउन ट्रेंड पे सपोर्ट लेके स्टॉक यहाँ पर ऊपर जाना स्टार्ट हुआ है। अब ये ऊपर जाते जाते एक हमें यहाँ पर रिट्रेसमेंट भी दिख रहा है। तो पहले हम क्या करेंगे, पूरी तरह से स्टॉक को एनालाइज करते हैं कि किस तरह से स्टॉक ने यहाँ पर बिहेव किया और किस तरह से यहाँ पर हमें मोमेंटम देखने मिला है। चलिए फर्स्ट हम यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम पे जाएंगे। थोड़े बड़े टाइम फ्रेम पे आपको क्लियर थोड़ी पिक्चर मिलती है और वहाँ पर एक आप क्लियर डिसीजन भी ले सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं आप फर्स्ट यहाँ पर top to bottom down trend का पहले मैं मार्क करता हूँ और मुझे क्लियर दिख रहा है कि 61.8% को तो ब्रेक कर दिया है, मतलब कहीं ना कहीं ये अप ट्रेंड में जा चुका है। ट्रेंड यहाँ पर डाउन ट्रेंड पूरी तरह से चेंज हो चुका है, तो मैं बाय के लिए देख सकता हूँ। चलिए मुझे फिबोनाची ने क्लियर हिंट दे दिया कि बाय के लिए अब आप यहाँ पर देख सकते हो। अब मुझे बाय के लिए देखना है कि और यहाँ पर एक कितना अंदर आ सकता है और, और यहाँ पर कितना ऊपर जा सकता है। तो ये तो हमें पता चल गया कि ऊपर के लिए मुझे पता है 78.6% है, लेकिन अगर नीचे आता है तो और कितना नीचे आएगा, उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम यहाँ पर Fibonacci Retracement और डाउन ट्रेंड के लिए यूज करेंगे। सो अप ट्रेंड देखिए बॉटम टू टॉप है यहाँ पर, तो यहाँ पर बॉटम टू टॉप मैं मार्क करता हूँ। फर्स्ट ये बॉटम टू टॉप मार्क किया तो मेरा पहला लेवल यहाँ पर निकल के आ रहा है 23.6% यहाँ पर जो है 4490 रुपीज़ का, तो इसे यहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ। चलिए इसे यहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ इस तरह से, ये मेरा मार्क हो गया। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि Confluence, जो एक मैंने टॉपिक लिखा था फिबोनाची Confluence, वो आपको कैसे फाइंड आउट करना है, अब मैं आपको वो यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। Confluence का मतलब क्या है? Confluence का मतलब ये है कि एक, एक ट्रेंड में आप मल्टीपल फिबोनाची लगा सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो एक बॉटम है, एक बड़ा टॉप है, इसके बीच में एक और बॉटम है और रीसेंट टॉप भी है। तो यहाँ पर दो टॉप और बॉटम है, तो यहाँ पर मैं दो फिबोनाची लेवल्स यहाँ पर मार्क कर सकता हूँ। Confluence मतलब जहाँ पर बहुत सारे एक ही जगह पर फिबोनाची लेवल आपको मिल रहे हैं जो बहुत ही नज़दीक है, वो आपका Confluence है, मतलब वो स्ट्रॉन्ग जोन बन जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे भी यहाँ पर मार्क कर देता हूँ। चलिए मैंने यहाँ पर दो तीन लेवल्स यहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ नियर बाय। अभी नीचे आएगा तो कहाँ तक नीचे आएगा वो हमें यहाँ पर देखना है। ऊपर की तरफ तुमने देख लिया 61.8% को ब्रेक करके ऊपर निकल चुका है, लेकिन हो सकता है कि यहाँ से रिवर्सल ले ले और मुझे कोई यहाँ पर शॉर्ट ट्रेड मुझे मिल जाए। फर्स्ट मैंने यहाँ पर बॉटम टू टॉप के बेसिस पे ये तीन लेवल्स मुझे मिले। अब मैं रिसेंट बॉटम लेता हूँ और ये मैं रिसेंट टॉप लेता हूँ। तो आप देख सकते हो एग्जैक्टली 23.6% पे सपोर्ट लिया है। अब आपको ये देखना है कि सबसे नज़दीक दोनों Fibonacci Retracement जो हमने पहले यहाँ पर मार्क किए थे लेवल्स और अभी जो हमने मार्क किया सबसे नज़दीक में कौन से ज़्यादा यहाँ पर क्लस्टर है। क्लस्टर मतलब एक ही जगह पर ज़्यादा लाइंस। तो आप देख सकते हो ये जो है 50% का लेवल और पिछली बार का जो 38.2% का लेवल है प्रीवियस फिबोनाची का, वो यहाँ पर मिल रहा है। तो ये मेरा जोन एक इंपॉर्टेंट जोन हो गया, तो इस जोन को मैं मार्क कर लूंगा। जब भी स्टॉक नीचे आएगा तो मेरा यहाँ पर ये बाइंग लेवल होगा। मैं ना ही यहाँ पर 38.2% परसेंट पे बाय करूंगा और ना ही यहाँ पर पर्टिकुलरली 23.6% पे मैं बाय करूंगा। मैं इंटरेस्टेड हूँ तो सीधा यहाँ पर 50% के लेवल पे। ऑलरेडी इसने यहाँ पर इतनी बड़ी रैली दे दी है तो यहाँ पर मैं महंगे प्राइस पे तो नहीं खरीदूंगा। हमेशा आपको याद पता होना चाहिए मार्केट के अंदर कि जब रिट्रेस होता है, जब मार्केट थोड़ा सा गिरता है, एक सपोर्ट लेवल पे आपको बाय करना चाहिए सो that आपका प्रॉफिट या फिर आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो हमेशा आपका ज़्यादा रहे। तो आप देख सकते हो अगर ये यहाँ पर आएगा तो मैं इसे बाय करूंगा क्योंकि प्रॉपर एक Confluence यहाँ पर बन रहा है। सो इस तरह से Fibonacci Retracement में आप Confluence देख सकते हो, एक ही ट्रेंड में मल्टीपल फिबोनाची लगाकर और उनके मल्टीपल लेवल्स जहाँ पर क्लस्टर आपको मिलता है हम उसे Confluence कहते हैं। सो आई होप that आप सभी को यहाँ पर एक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि Confluence क्या होता है। चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं। चलिए हीरो मोटोकॉर्प। सो हीरो मोटोकॉर्प आप देख सकते हो ऑलरेडी यहाँ पर ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। अब ऑल टाइम हाई पे तो चल रहा है, लेकिन एक चीज़ आपने नोटिस की होगी कि यहाँ पर रिट्रेस कर रहा है। अभी रिट्रेस कर रहा है मतलब नीचे की तरफ आ रहा है और कितना नीचे जा सकता है, ये वीकली टाइम फ्रेम है। तो वीकली टाइम फ्रेम में हमें क्लियरली दिख रहा है कि और यहाँ पर नीचे जा रहा है। तो फर्स्ट मैं यहाँ पर बॉटम से लेकर टॉप एक Fibonacci Retracement मार्क करता हूँ। आप देखिए एग्जैक्टली मतलब स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड है, कहाँ पर सपोर्ट ले रहा है 23.6% पे। चलिए डेली में जाते हैं, डेली में क्या हालचाल है वो भी यहाँ पर हम देख लेते हैं। सो डेली पे हम यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉपर एक यहाँ पर सपोर्ट लिया जा रहा है, लेकिन, लेकिन अगर मैं यहाँ पर ये मार्क करता हूँ, अगर मैं यहाँ पर रिसेंट बॉटम और रिसेंट टॉप मार्क करता हूँ तो ऑलमोस्ट, चलिए इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ, जो रिसेंट वाला है वो ब्लू कलर है और जो प्रीवियस हमने जो मार्क किया था एक बड़े ट्रेंड पे वो यहाँ पर ब्लैक कलर है। Confluence कहाँ पर है? Confluence आपका यहाँ पर है। मतलब अगर मैंने यहाँ पर बॉटम टू टॉप ऑलरेडी मैंने मार्क किया होता और प्रीवियस ट्रेंड मैंने मार्क किया होता तो ये मुझे ऑलरेडी लेवल मुझे मिल चुका होता। ना ही मैं यहाँ पर बाय करता, ना ही मैं यहाँ पर बाय करता, मैं बाय करता Confluence पे। आप देख सकते हो मैं इसे थोड़ा यहाँ पर नीचे करता हूँ ताकि आपको लेवल दिखे कि दो दो फिबोनाची एक जगह पे मैच हो रहे हैं। यहाँ पर देखिए प्रीवियस का 23.6% और अभी का जो मैंने मार्क किया है वो 50% का लेवल यहाँ पर क्लस्टर बन रहा है, एक यहाँ पर Confluence बन रहा है। तो एक इंपॉर्टेंट लेवल हो गया। तो यहाँ पर अब मैं यहाँ पर ट्रेड प्लान कर सकता हूँ। यहाँ पर मैं कहीं ना कहीं बाइंग करूंगा एक छोटा सा स्टॉप लॉस रख के, और टारगेट कैसे डिसाइड करते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब मान लीजिए कि मैं, मुझे यहाँ पर एक ट्रेड लेना है, सो अब मुझे यहाँ पर बाय करना है, लेकिन टारगेट कैसे रखूंगा, इस ट्रेड को मैं ट्रेड कैसे करूंगा। सो इसे ट्रेड करने के लिए मैं टॉप टू बॉटम एक यहाँ पर Fibonacci मार्क करता हूँ, क्योंकि मुझे अब देखना है कि ऊपर कहाँ कहाँ पर दिक्कत है और कहाँ पर मैं अपना टारगेट रख सकता हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर मार्क किया। अब मैं यहाँ पर आवरली टाइम फ्रेम पे जाता हूँ ताकि और आपको यहाँ पर ट्रेंड क्लियर दिखाई दे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मैंने मार्क किया, फर्स्ट आपका टारगेट होगा 23.6%, सेकंड आपका टारगेट होगा 38.2%। दो लेवल्स यहाँ पर हमें अचीव हो चुके हैं। थर्ड टारगेट आप मैक्सिमम रख सकते हो 50%, क्योंकि आप देख सकते हो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। सो आप यहाँ पर प्राइस को इग्नोर नहीं करोगे, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल है। सो 38.2%, सो फाइनल मेरा जो यहाँ पर टारगेट होगा वो होगा 50% का। और आप क्लियरली देख सकते हो 38.2% ईजिली अचीव हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे यहाँ पर इस लेवल पे आया जो हमने मार्क किया था 50% और जो Confluence था, Confluence पे हिट होते ही प्राइस सीधा ऊपर गया, सीधा 23.6% और 38.2% पे गया है। चलिए एक लास्ट एग्जांपल लेते हैं आईरेडा का। फर्स्ट वीडियो मैंने स्टार्ट किया था इसी एग्जांपल के साथ, और ये एग्जांपल से मैं आपको बताऊंगा कि Fibonacci Retracement को आप और मल्टीपल तरह से आप कैसे देख सकते हो अलग-अलग नजरिए से। चलिए यहाँ पर देखिए आईरेडा में फर्स्ट यहाँ पर आप देखोगे, पहले आप यहाँ पर फिबोनाची के बेसिस पे स्टॉक का बिहेवियर भी देख सकते हो कि स्टॉक कैसे बिहेव करता है और आगे यहाँ पर कैसे बिहेव करेगा वो भी आप प्रेडिक्ट कर पाओगे। सो आप यहाँ पर देखिए, पहले यहाँ पर 38.2% पे सपोर्ट लिया, यस, अब मैं इसे हटा देता हूँ। सेकंड यहाँ पर क्या गया, सेकंड यहाँ पर जब ट्रेंड स्टार्ट हुआ तो यहाँ से यहाँ तक मैं मार्क करता हूँ और सपोर्ट कहाँ पर लिया, सभी लेवल्स ब्रेक करके सीधा सपोर्ट लिया 78.6% पे, मतलब प्रॉफिट बुकिंग आई थी। चलिए ये तो हमें समझ में आता है प्रॉफिट बुकिंग आई थी। सेकंड आप देखिए, सेकंड जब यहाँ पर दोबारा ऊपर गया तो यहाँ से कहाँ तक यहाँ पर सपोर्ट लिया है, 61.8% पे ऑलमोस्ट आया था और वहां से एक बड़ी सी रैली हुई है। मतलब पहले यहाँ पर एक 38.2% तक आया, देन यहाँ पर सेकंड रैली, बड़ी रैली होने के बाद यहाँ पर 78.6% तक रिट्रेस किया है। अगेन एक छोटी सी रैली हुई और उसके बाद यहाँ पर एक हल्का सा रिट्रेसमेंट हुआ 50 या फिर 61.8% के लेवल तक, एंड उसके बाद एक बड़ी रैली आई है और यहाँ पर एक बड़ा सा हमें यहाँ पर मूवमेंट हमें देखने मिला है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं कहाँ तक नीचे आ सकता है, कहाँ पर मुझे बाइंग करनी चाहिए, उसके लिए मैं एक बॉटम, ऑल टाइम बॉटम से यहाँ पर मैं इसे टॉप तक यहाँ पर मार्क करूंगा Fibonacci Retracement. और आप देख सकते हो 38.2% से आराम से बैठा है स्टॉक। अब मैं रिसेंट बॉटम और रिसेंट टॉप भी यहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ ताकि आपको और यहाँ पर क्लैरिटी मिले। इसे यहाँ पर मैं ब्लैक कलर कर देता हूँ। सो आप देख सकते हो Confluence कहाँ पर है, Confluence कहाँ पर है, सबसे नज़दीक यहाँ पर कहाँ पर आपके लेवल से मैं बोल सकता हूँ 50% और 61.8%, मतलब रिसेंट ट्रेंड का जो 61.8% है गोल्डन रेशियो और 50% जो प्रीवियस ट्रेंड का, प्लस इसी के साथ साथ एक और लेवल है वो आपका सपोर्ट लेवल। ये जो प्रीवियस स्विंग हाई था उसके बाद यहाँ पर मार्केट जो ऊपर गया, मतलब आपका इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल होगा। तो ये सपोर्ट लेवल भी है, मतलब तीन तीन चीजें एक ही जगह पर अवेलेबल है। ना ही मैं यहाँ पर बाय करूंगा, ना ही मैं 50% पे बाय करूंगा, मैं इंटरेस्टेड हूँ इस लेवल पे। जब ये स्टॉक मुझे इस लेवल पे दिखेगा तब यहाँ पर मैं बाय करूँगा। और अगर इसके नीचे जाते तो मैं एवरेजिंग करूंगा लास्ट टू लास्ट 61.8% तक, उसके नीचे नहीं। अगर इसके नीचे गया then I will exit from this stock. So इस तरह से Fibonacci Retracement आपको पूरा एक सेटअप दे देता है, प्रॉफिट से लेकर स्टॉप लॉस से लेकर एंट्री से लेकर एग्जिट तक। ये है आपका मैजिकल टूल जो मैंने आपको बताया Fibonacci Retracement. डोंट वरी दोस्तों, अब इसके बाद एक और वीडियो में लाऊंगा Fibonacci Retracement पे थर्ड पार्ट, जहां पर हम एक्सटेंशन के बारे में देखेंगे। मतलब ऑल टाइम हाई पे जो मार्केट अभी चल रहा है, ऑल टाइम हाई पे स्टॉक चल रहे हैं, तो ऊपर के लेवल हम कैसे मार्क करें, कहाँ तक जा सकता है, वो सारी चीज़ें मैं डिस्कस करूंगा पार्ट थ्री में। तो दोस्तों जो जो व्यूअर्स यहाँ पर लास्ट तक बने हुए हैं इस वीडियो में, आप सभी के लिए एक सरप्राइज है, आप सभी के लिए एक गिफ्ट है। जैसे कि हम यहाँ पर एक लाइव सेशंस कंडक्ट कर रहे हैं एवरी संडे, आप सभी के लिए एब्सोल्युटली फ्री। सो अगर आप वो अटेंड करना चाहते हो, पूरा कोर्स है बेसिक टू एडवांस, अगर आप वो अटेंड करना चाहते हो तो नीचे मैंने एक व्हाट्सअप ग्रुप की मैंने लिंक मेंशन किया डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक पे क्लिक करके व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कीजिए और वहाँ पर आपको सेशन की आपको लिंक मिल जाएगी। सो आई होप दैट आप सभी ने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। अगर आपको पसंद आया वीडियो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर नहीं पसंद आया तो क्या-क्या हमें इंप्रूवमेंट करना चाहिए प्लीज़ वो भी यहाँ पर मुझे मेंशन कीजिए कमेंट सेक्शन में, कि सजेशन से ही हम यहाँ पर इंप्रूव करेंगे और हम यहाँ पर ग्रो करेंगे। सो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं थर्ड पार्ट में फिबोनाची एक्सटेंशन के साथ। Good bye everyone.